Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे India के फ्रीडम फाइटर Sachindra Nath Sanyal के बारे में। इनका भारत को आज़ादी दिलाने में क्या महत्वपूर्ण योगदान था, इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि ये news में क्यों थे। हाल ही में सेवेंथ ऑफ फेब को इनकी डेथ anniversary को 80 इयर्स पूरे हुए थे, इस वजह से ये news में है। और आप जानते हैं कुछ बेसिक डिटेल्स। अस्सी, इनका जन्म 1890 में बनारस शहर में हुआ था और इनकी मृत्यु 1942 में गोरखपुर शहर में हुई थी। इनके कुछ कामों में से सबसे बड़ा काम ये था कि इन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन HRA का नींव रखा था। ये एक बहुत ही रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन था। इनके मेंबर्स चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह और भी कई क्रांतिकारी इनके मेंबर थे। कुछ और काम इन्होंने किए थे, जैसे कि 1912 में Sachindra Nath Sanyal और रास बिहारी बोस ने तब के वाइसरॉय हर्डिंग के ऊपर बॉम्ब अटैक किया था, जिसके तहत इन पे दिल्ली कॉन्स्पिरेसी ट्रायल भी चला था। और 1913 में इन्होंने अनुशीलन समिति का एक ब्रांच खोला पटना जिले में। 1915 में इन्होंने गदर कॉन्स्पिरेसी के प्लानिंग में बहुत ही मुख्य रोल निभाया था, जिसके तहत इनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा भी सुनाई गई, जिसके तहत इनको अंडमान निकोबार जेल में रखा गया। हालाँकि इन्हें बाद में छोड़ दिया गया था। जब वह जेल में थे, इन्होंने तब बंदी जीवन किताब लिखी थी, जो कि काफ़ी फेमस हुई थी। और इस किताब का मतलब है a life of a prisoner. इन्होंने चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह जैसे महापुरुष जैसे कि क्रांतिकारियों के को भी मेंटोर किया था। और 1925 में इन्होंने काकोरी कॉन्स्पिरेसी में भी योगदान दिया था, जो कि लखनऊ के पास में एक काकोरी शहर है, वहाँ पर ट्रेन लूटने का काम किया था HRA ऑर्गेनाइजेशन ने, इनका उसमें भी योगदान था। ये इंफॉर्मेशन थी Sachindra Nath Sanyal के बारे में। अब आप सबके लिए एक प्रश्न है, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का कब बनी थी? 1920 में, 21 में, 22 में या 23 में? इसका जवाब आप सब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video. अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए topic के साथ। तब तक ऑल द वेरी बेस्ट।